नमस्कार दोस्तों, मैं Devilal Chaudhary Prince civil service के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का तहे दिल से हार्दिक हार्दिक स्वागत, हार्दिक अभिनंदन। जैसा कि अपन rpsc और स्टेट पीसीएस के जितने भी एग्जाम है उनमें आने वाले क्वेश्चनों के बारे में डिस्कस कर रहे थे, हर टॉपिक वाइज क्वेश्चनों की ये प्रश्नोत्तरी कार्यक्रम गागर में सागर बनने वाली एक क्वेश्चन के साथ अनेक क्वेश्चनों के ऊपर अपन डिस्कस कर रहे थे। तो आज राजस्थान के जो संत संप्रदाय टॉपिक है, देवता, लोक देवता और संत संप्रदाय, इस टॉपिक से आज अपन डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों Prince Civil Services से जुड़ने के लिए YouTube channel, Facebook, Telegram, Instagram और ट्विटर से जुड़े और Prince Civil Services में क्लासों का आनंद ले। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज के दिन का प्रश्नोत्तरी कार्यक्रम। तो पहला क्वेश्चन, राजस्थान में वह राजस्थान में वह महान संत जिसने हिंदू एक मुस्लिम संत से दीक्षा ग्रहण की। संत लालदास जी, संत प्राणनाथ जी, संत चरणदास जी, संत हरिदास जी। राजस्थान का वह महान संत जिसने हिंदू जिसने एक मुस्लिम संत से दीक्षा ग्रहण की, लालदास जी, प्रणदास जी, चरणदास जी, हरिदास जी। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। राजस्थान का वह महान संत जिसने हिंदू होने के नाते एक मुस्लिम संत से शिक्षा ग्रहण की, तो ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन एग्जाम में, ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो दोस्तों ऐसे कौन से संत थे जो हिंदू थे और मुस्लिम संत से शिक्षा ग्रहण की थी? तो लालदास जी। कौन संत थे? लालदास। लालदास जी संप्रदाय की प्रधान पीठ, लालदासी संप्रदाय की प्रधान पीठ कहाँ है? कई बार एग्जाम में पूछा गया, धौलीदू, धौलीदू अलवर, धौलीदू अलवर। लालदास जी ने कौन से संप्रदाय की स्थापना की? तो लालदासी संप्रदाय की, लालदासी संप्रदाय की स्थापना की। लालदास जी ने कौन से संप्रदाय की स्थापना की? लालदासी संप्रदाय की। तो राजस्थान के वह महान संत जो हिंदू थे परंतु उसने एक मुस्लिम संत से दीक्षा ग्रहण की, तो कौन थे? लालदास। और लालदास जी की प्रधान पीठ कहाँ स्थित है? धौलीदू अलवर। लालदास जी ने कौन से संप्रदाय की स्थापना की? लालदासी संप्रदाय की स्थापना की। तो ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। अभी रीट में पूछा गया था लालदासी संप्रदाय की प्रधान पीठ कहाँ स्थित है? तो धौलीदू अलवर राइट आंसर। लालदासी संप्रदाय की स्थापना किसने की? लालदास जी ने। राजस्थान का वह महान संत जो हिंदू हो था परंतु उसने मुस्लिम संत से शिक्षा ग्रहण की, तो कौन था? लालदास। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के राजस्थान के वे प्रसिद्ध संत जिन्होंने ये लिखा था कि ईश्वर नित्य है, सर्वोपरि है, मनुष्य वासनाओं का दास है। मीराबाई, सुंदरदास जी, लालदास जी, रैदास जी।
राजस्थान के वे प्रसिद्ध संत जिन्होंने ये लिखा था कि ईश्वर नित्य है, सर्वोपरि है, मनुष्य की वासनाओं का दास है, तो किसने लिखा था? मीराबाई ने, सुंदरदास जी, लालदास जी, रैदास जी। तो संत रैदास। मीराबाई के गुरु कौन थे? मीराबाई के गुरु कौन थे? रैदास। और संत रैदास की छतरी, संत रैदास की छतरी कहां स्थित है? चित्तौड़। संत रैदास की छतरी कहां स्थित है? चित्तौड़। राजस्थान की राधा किसको कहते हैं? तो राजस्थान की राधा किसको कहते हैं? मीराबाई को। मीराबाई को राजस्थान की राधा के नाम से जाना जाता है। मीराबाई के पति कौन थे? तो कौन थे मीराबाई? भोजराज। भोजराज। और भोजराज किसके पुत्र थे? राणा सांगा के। राणा सांगा के। और भोजराज कौन से युद्ध में मारे गए थे? खातौली का युद्ध। खातौली का युद्ध। और खातौली का युद्ध कब हुआ था? 1517 में। खातौली का मैदान कहां पूछे तो बूंदी। बावड़ियों का शहर और छोटी कांसी कौन सा शहर कहलाता? तो बूंदी। तो राजस्थान के वह प्रसिद्ध संत जिन्होंने ये लिखा था कि ईश्वर नित्य है, सर्वोपरि है, मनुष्य की वासनाओं का दास है, तो किसने लिखा था? रैदास ने। मीराबाई के गुरु का क्या नाम था? रैदास। संत रैदास की छतरी कौन से दुर्ग में? चित्तौड़। गढ़ तो गढ़, चित्तौड़गढ़, बाकी सब है गडरिया। चित्तौड़ में कितने शाके हुए? तीन। तेरह सौ तीन, पंद्रह सौ चौतीस, पंद्रह सौ सड़सठ, अड़सठ। राजस्थान का पहला शाखा कब हुआ? तेरह सौ एक। कहां पे हुआ? रणथंभौर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के वह प्रसिद्ध लोक देवता जिन्हें राजस्थान का कबीर कहते हैं, मुख्य रूप से ख्याति प्राप्त है, देवनारायण जी, रामदेव जी, वीर तेजा जी, पाबू जी। राजस्थान का कबीर किस संत को बोलते हैं? संत को बात करें तो दादू दयाल को। दादू दयाल को राजस्थान का क्या बोलते हैं? कबीर। दादू दयाल का प्रमुख सत्संग, दादू दयाल का स्थान पूछे तो कहाँ स्थित है? नरेना जयपुर। पीठ कहाँ स्थित है दादू दयाल की? तो नरेना जयपुर। दादू दयाल ने कौन से पंथ की स्थापना की? दादू पंथ की। क्वेश्चन पूछा राजस्थान के प्रसिद्ध लोक देवता जिन्हें राजस्थान का कबीर कहते हैं, रामदेव जी। राजस्थान का एकमात्र लोक देवता जो कवि था तो कौन था? रामदेव जी। रामदेव जी की रचना कौन सी थी? चौबीस बणिया।
चौबीस बनिया। रामदेव जी का संबंध कहां से था? तो रामदेव जी का संबंध था उड्डू काश्मीर बाड़मेर से। उड्डू काश्मीर शिव तहसील जिला बाड़मेर। रामदेव जी को पीरों का पीर के नाम से जानते हैं। रामदेव जी के पचरंगी ध्वजा चढ़ती उसे नेजा। रामदेव जी के मेले में जो जागरण किया था जम्मा। रामदेव जी का मेला भाद्रपद शुक्ल द्वितीया से एकादशी तक रुणेचा गांव पोखरण तहसील जिला जैसलमेर में लगता है। राजस्थान के इतिहास में रामदेव जी का मेला मारवाड़ का कुंभ कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पशुओं का जीवन पर समस्त दर्शन पाबू प्रकाश नामक ग्रंथ संकलित है, किसकी रचना है? पाबू जी की, रत्ना खाती की, मोड़ मोड़ जी आशिया जी की, फूलम देखी। तो पाबू जी का तो प्रमुख ये ग्रंथ है। किसका ग्रंथ था? पाबू प्रकाश किसका ग्रंथ है? पाबू जी का। और लिखा किसने था? आशिया मोड़ जी ने। किसने लिखा था? आशिया मोड़ जी ने। रत्ना खाती ने नरसी जीरो मायरा लिखा था। नरसी जीरो मायरो के रचनेता कौन थे? रत्ना खाती। और ये किसकी रचना थी? मीराबाई की। मीराबाई। पाबू जी का संबंध कहां से है? तो कोलूमंड से। कोलूमंड फलोदी जोधपुर। सूर्यनगरी सन सिटी नीला शहर किसको बोलते हैं? जोधपुर को। Kajri central arid zone research institute Phalodi Jodhpur, स्थापना उन्नीस सौ उनसठ। तो दोस्तों क्वेश्चन कैसे भी पूछा जाए, पशुओं के जीवन पर समझ दर्शन पाबू प्रकाश नामक ग्रंथ संकलित किसने लिखा? तो Asiya Modji right answer, option number C right answer. Pabuji को ऊंटों का देवता कहते हैं। ऊंट बीमार होने पे पाबूजी की फड़ बाजी जाती है। पाबूजी को लक्ष्मण का अवतार के नाम से जाना है। पाबूजी का प्रमुख मेला चैत्र अमावस्या को लगता है। नेक्स्ट, वीर तेजाजी का संबंध नागौर से था, लेकिन राज्य में इनके सर्वाधिक स्थान कहां बने हुए? बूंदी, नागौर, बारा, अजमेर। तो प्रमुख मंदिर कहाँ है? अजमेर। तेजाजी को जाटों का देवता, काला बाला का देवता, काला बाला का देवता, दोलिया वीर, दोलिया वीर के नाम से कृषि के उपकारक देवता और नागों के देवता के नाम से जाना है। तेजाजी का प्रतीक चिन्ह घोड़े पर सवार मूर्ति, घोड़े पर सवार मूर्ति सांप डसते हुए। तेजाजी का प्रमुख मंदिर कहाँ स्थित है? खड़नाड़ा नागौर।
तेजाजी के नाम से कौन सा पशु मेला लगता है? वीर तेजा पशु मेला। और वीर तेजा पशु मेला कहाँ लगता है? परबतसर नागौर। राजस्थान का आय की दृष्टि सबसे बड़ा पशु मेला वीर तेजा पशु मेला। तो वीर तेजाजी का संबंध नागौर से था, लेकिन राज्य में सर्वाधिक इनके स्थान कहाँ स्थित है? अजमेर। तेजाजी की कर्मस्थली कहाँ स्थित है? बांसी दुगारी बूंदी। बांसी दुगारी बूंदी। नेक्स्ट, राजस्थान का वह प्रसिद्ध संत जिसने कबीर, रैदास तथा रामानंद जी को राजपूताने की सामाजिक बुराइयों को दूर करने के लिए आमंत्रित किया। संत नन्ना, मीराबाई, संत पीपा, दादू। राजस्थान का वह प्रसिद्ध संत जिसने कबीर, रैदास व संत बुराइयों को दूर करने के लिए आमंत्रित किया, तो किसने किया? संत पीपा ने। संत पीपा, संत पीपा का संबंध कहां से है? गागरोन दुर्ग झालावाड़ से। गागरोन दुर्ग झालावाड़। गागरोन दुर्ग किस श्रेणी का दुर्ग है? जल श्रेणी का। गागरोन दुर्ग किस नदी के किनारे स्थित है? आऊ और काली सिंध। आऊ और काली सिंध नदी के किनारे। संत पीपा की गुफा टोडा भीम टोंक। संत पीपा को दर्जी समाज का आराध्य देवता, दर्जी समाज का आराध्य देवता। संत पीपा ने मोक्ष का प्रमुख साधन किसको माना? भक्ति को। तो राजस्थान में प्रसिद्ध संत जी ने कबीर, रैदास और रामानंद जी को राजपूताने की सामाजिक बुराइयों को दूर करने के संत संत पीपा। संत पीपा का संबंध कहां से है? गागरोन दुर्ग झालावाड़। गागरोन किस श्रेणी का दुर्ग है? जल श्रेणी का। कौन कौन सी नदी किनारे? आऊ और काली सिंध। दर्जी समाज के आराध्य देवता संत पीपा की गुफा टोडा भीम टोंक और संत पीपा की छतरी तो गागरोन दुर्ग झालावाड़। नेक्स्ट, वह स्थान जो वीर तेजाजी से संबंधित नहीं है, कोलुमंड, सेंदरिया, पनहेर, बासी दुगारी। तो तेजाजी की कर्म स्थली कहाँ स्थित है? तो बांसी दुगारी बूंदी। पनेर इनका क्या था? ससुराल। सेंदरिया जहां सांप ने डसा था, सांप ने डसा था तेजाजी को, सेंदरिया। कोलुमंड फलोदी जोधपुर।
और कोलूमंड तो अपन ने पीछे पढ़ा था, पीछे एक क्वेश्चन में, कोलूमंड तो किसका संबंध है? तो पाबूजी का। तो option number A right answer Kolumand. Rajasthan के वह स्थान जो वीर तेजाजी संबंधित नहीं है, कोलूमंड फलौदी जोधपुर, क्योंकि पाबूजी का जन्म कहाँ हुआ था? कोलूमंड में। सेंदरिया वह स्थान है जहां वीर तेजाजी को सांप ने डसा था। पन्हेर तेजाजी का ससुराल था। बांसी दुगारी बूंदी को तेजाजी की कर्मस्थली के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट, मेवाड़ की वह रानी जो संत रैदास की आध्यात्मिक प्रवचनों से सर्वाधिक प्रभावित हुई, चंद्रेश कुंवरीबाई, हंसाबाई, रानी पद्मिनी, रानी Sushmati Jhali. Option number D right answer. Rani Padmini वही है जिसके समय 1303 में मेवाड़ का पहला शाखा, मेवाड़ का पहला शाखा हुआ। हंसाबाई, पुत्र कौन था? मोकल। और किसकी पत्नी थी? राणा लाखा की। इसका भाई था रणमल, रणमल राठौड़। कहां का राजा था? मेवाड़ का। तो दोस्तों मेवाड़ की वह रानी जो संत रैदास के आध्यात्मिक प्रवचन में सर्वाधिक प्रभावित हुई थी, रानी Sumati Jhali. Option number D right answer. Next, Rajputana का वह शासक जिसने फूलीबाई को अपने धर्म बहन बनाया तथा फूलीबाई ने राजमहलों को धार्मिक उपदेश दिए, राणा कुंभा, जसवंत सिंह, सवाई जय सिंह, राजा Vinay Singh. Jaswant Singh right answer, option number B right answer. Maharana Kumbha, Maharana Kumbha का काल राजस्थान की स्थापत्य कला का स्वर्ण काल। मेवाड़ के चौरासी दुर्गों में से बत्तीस का निर्माण किसने करा दिया? राणा कुंभा ने। Option number B right answer Jaswant Singh. Next question, Rajputana का वह संत जिसने अपना आध्यात्मिक जीवन का जनक कहा जाता है, तो संत पीपा को, संत धन्ना को। संत धन्ना का संबंध कहां से है? दुवन गांव टोंक। संत पीपा ने मोक्ष का प्रमुख साधन, मोक्ष का प्रमुख साधन किसको बताया? भक्ति को। संत दादू, दादू दयाल का संबंध नरेना जयपुर से। दादू दयाल का सत्संग स्थल क्या कहलाता? अलग दरीबा। दादू दयाल ने कौन से पंथ की स्थापना? दादू पंथ की, दादू पंथ। संत पीपा का संबंध गागरोन दुर्ग झालावाड़। मीराबाई, बचपन का नाम मीराबाई का बचपन का नाम क्या था? पेमल।
तो दोस्तों राजपुताने का वह संत जिसने अपना आध्यात्मिक जीवन का जनक कहते हैं संत धन्ना, राइट आंसर, संत धन्ना राइट आंसर। तो दोस्तों ये प्रश्नोत्तरी कार्यक्रम की जो श्रृंखला, बहुत ही अच्छे क्वेश्चन आज अपन ने देखे। क्लास अच्छी लगे तो क्लास को लाइक व शेयर करें। राजस्थान के जितने भी स्टेट पीसीएस के कंपटीशन एग्जाम में सबसे महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी कार्यक्रम। तो आज के लिए इतना ही, सभी को जय हिंद। क्लास से जुड़ने के लिए धन्यवाद, थैंक यू।